तो दोस्तों, मैं आप सब भारतवासियों से और सनातन संस्कृति से बंधुओं से अनुरोध करता हूं दो हाथ जोड़ के कि भारत सरकार ने 14 फरवरी को Cow Hug Day के रूप में घोषित कर दिया है, तो हमें भी उसका लाभ उठाना चाहिए और संपूर्ण रूप से इस विषय और सनातन संस्कृति के साथ खड़े रहना चाहिए। ये अपना परम कर्तव्य है। जब तक हम गाय को वास्तविक रूप में नहीं मानेंगे, नहीं जानेंगे, नहीं समझेंगे, तब तक हमारी सनातन संस्कृति और हमें सनातन कहलाने के लिए कोई अधिकार नहीं है और ये तब तक हमारा कार्य अधूरा है। दोस्तों, ये गौमाता अपनी एक आवाज़ को समझती है और हम उसको नहीं समझ पाते। मेरा तो ये कहना है, सरकार ने घोषित कर दिया है चौदह फरवरी को Cow Hug Day, गाय को गले लगाने से सारा डिप्रेशन समाप्त हो जाता है। ये शास्त्र भी कहता है, दस दर्शन कहते हैं, वेद कहते हैं, उपनिषद कहते हैं, पुराण कहते हैं, नीतियाँ कहते हैं, तो हम क्यों नहीं मानते हैं? ये प्रैक्टिकल करके देखना चाहिए। चौदह फरवरी को Cow Hug Day मनाना चाहिए। तो दोस्तों, चौदह फरवरी को Cow Hug Day के रूप में स्वीकार करें और ज़्यादा से ज़्यादा गौशालाओं में जाइए, गायों के पास जाइए और चौदह फरवरी को Cow Hug Day के रूप में संपूर्ण सिद्ध करें और उसका वैज्ञानिक और वास्तविक लाभ समझे। दुनिया में आप कितने भी डिप्रेशन में हो, पर मित्रों एक बार गाय के पास चले जाओ, गाय के चरण में चले जाओ, गाय के सानिध्य में चले जाओ। यदि आपका तनाव, आपकी चिंता दूर नहीं होती तो मैं आपको एक लाख रुपया इनाम दूंगा। एक बार दोस्तों दिल से गाय को गले तो लगाइए, क्या क्या ऊर्जा मिलती है, क्या अनुभूति होती है, क्या लाभ होता है, क्या मज़ा आता है, उसको आप एक बार ट्राई करके देखिए।